Hello friends, my name is Anshuman sharma and welcome to our YouTube channel Nursing Arena. आज special classes for CHO and CRPF में लेकर आया हूँ स्पेशल Rajasthan gk के क्वेश्चन। मुझे बहुत सारे मैसेज मिल रहे थे कि सर स्पेशल Rajasthan gk के क्वेश्चन लेके आइए, तो जो पार्ट फोर हमारा रहेगा वो स्पेशल Rajasthan gk पर रहेगा, जो कि स्पेशली राजस्थान CHO के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो आज के सेशन में इस दस मिनट की क्लास में हम फिफ्टीन MCQs डिस्कस करेंगे। तो जिन्होंने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। चलिए शुरू करते हैं आज का क्लास। क्वेश्चन नंबर वन है, राजस्थान का क्षेत्रफल देश के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? सवाल ये पूछना चाहता है कि हमारे जो राजस्थान का क्षेत्रफल है वो भारत का कितना प्रतिशत हिस्सा है, तो आपको बताना है। तो nine point five one percent, ten point four one percent, twelve point six one percent या फिर थर्टीन पॉइंट फाइव फोर परसेंट। तो यहाँ हमारा जो राइट आंसर होगा वो ये होगा कि राजस्थान भारत का कितना प्रतिशत है, तो दस पॉइंट इकतालीस प्रतिशत भाग राजस्थान कवर करता है भारत का। क्वेश्चन नंबर टू की तरफ चलते हैं। राजस्थान का भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है? ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है जो पूछा जाता है कि राजस्थान का भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है। तो भौगोलिक क्षेत्रफल तो कभी अपडेट नहीं होता है, कभी बदलता नहीं है। तो ऑप्शन ए है चार लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस, दो लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस, तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस या फिर दो लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस। तो राजस्थान का भौगोलिक क्षेत्रफल जो है वो है ऑप्शन सी तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर। ये राजस्थान का क्षेत्रफल है, तो ये तो आप याद कर ही लें। राजस्थान का सबसे अधिक सीमा किस पड़ोसी राज्य की सीमा से लगती है? तो नेक्स्ट क्वेश्चन भी राजस्थान की ज्योग्राफी से ही है कि यहाँ पूछा गया है कि राजस्थान जो की जो अंतर राजस्थान की जो सीमाएँ हैं वो दूसरे राज्य से सबसे ज़्यादा किस राज्य से वो मिलती है? तो पंजाब, मध्य प्रदेश, गुजरात या फिर हरियाणा। तो सबसे ज़्यादा किसके साथ होती है? मध्य प्रदेश के साथ। राजस्थान की जो अधिकतम सीमा है वो कौन से पड़ोसी राज्य के साथ में है? मध्य प्रदेश के साथ में। और अगर क्वेश्चन आए कि सबसे कम किसके साथ में, तो पंजाब, पंजाब के साथ में सबसे कम है। क्वेश्चन नंबर फोर, राजस्थान की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? राजस्थान की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील जयसमंद, सिलीसेढ़, आना सागर या फिर नक्की। तो कौन सी झील होगी यहाँ पे? राजस्थान की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है जयसमंद झील। कौन सी है? जयसमंद झील।
क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, भारत का सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी? इंडिया की पूछ रहा है ये। फतेह सागर, सांभर, पचपदरा या फिर डीडवाना, कौन सी है? तो भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है सांभर झील, जहां से सबसे ज्यादा नमक का उत्पाद किया जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवन, राजस्थान का राज्य पशु है। राजस्थान का राज्य पशु बाघ, चिंकारा, अजमेर और गेंडा। ये प्रीवियसली कुछ कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछा गया क्वेश्चन है। तो इस सवाल के अकॉर्डिंग जो राजस्थान का राज्य पशु है वो है चिंकारा, और अभी ऊंट को भी शामिल कर दिया गया है। रेगिस्तान का जहाज कहे, कहे जाने वाले जो जानवर है या पशु है जिसको हम कहते हैं ऊंट, ऊंट रेगिस्तान का जहाज कहलाता है और ऊंट को भी राज्य पशु घोषित कर दिया गया है। निम्न में से राजस्थान में किस जिले में दशहरा मेला लगता है? राजस्थान में किस जिले में दशहरा मेला लगता है? जयपुर, कोटा, बूंदी या फिर झालावाड़। तो क्या होगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर होगा दशहरा का सबसे बड़ा जो मेला बढ़ता है वो बढ़ता है कोटा के अंदर। कहाँ बढ़ता है? कोटा के अंदर। ठीक है, ये जो ऑप्शन दिया हुआ है ये प्रिंटिंग मिस्टेक में गलत आया हुआ है। कृष्ण भक्त मीराबाई का मंदिर राजस्थान में कहाँ पर स्थित है? कहाँ पर स्थित है? झालावाड़, मेड़ता, नागौर, जोधपुर या पुष्कर, अजमेर, कहाँ पर है? तो इसका राइट आंसर है मेड़ता नागौर के अंदर मीराबाई का मंदिर राजस्थान में फेमस है। क्वेश्चन नंबर टेन, डबोक हाई हवाई अड्डा स्थित है। डबोक हवाई अड्डा कहाँ है? जोधपुर में, जयपुर में, उदयपुर में, उदयपुर में। तो यहाँ दो ऑप्शन हैं, उदयपुर, उदयपुर, तो इसको आप एक को अजमेर कर दीजिए, अजमेर। जैसे कि अपने को पता है कि अजमेर में तो कोई है ही नहीं, जोधपुर में सवाई मान सिंह है और यहाँ जो डबोक हवाई अड्डा है वो है उदयपुर के अंदर। कहाँ है? उदयपुर के अंदर। चित्तौड़ के दुर्ग का निर्माण किसने करवाया? चित्तौड़ में जो किला है, दुर्ग है, उसका निर्माण किसने करवाया? चित्रांगद मौर्य, राणा सांगा, राणा कुंभा, राणा प्रताप, किसने करवाया था? तो यहाँ राइट आंसर है अपना चित्रांगद मौर्य। तो चित्रांगद मौर्य ने क्या करवाया था? चित्तौड़गढ़ दुर्ग का निर्माण करवाया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, किसने कीर्ति स्तंभ या फिर जिसको दूसरा नाम है विजय स्तंभ का निर्माण करवाया? राणा कुंभा, राणा प्रताप, बदन सिंह या फिर राणा कुंभा। तो यहाँ दो ऑप्शन आ गए हैं।
तो यहाँ हम राइट देख लेते हैं, राइट आंसर ए भी है और बी डी भी है। राणा कुंभा ने कीर्ति स्तंभ या फिर विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था। राजस्थान का सबसे बड़ा मेला कौन सा है? तो बताना है राजस्थान का सबसे बड़ा मेला कौन सा? पुष्कर मेला, माता कुंडलिनी का मेला, केसरिया जी का मेला या फिर रामदेव जी का मेला। तो यहाँ हमारा राइट आंसर होगा राजस्थान का सबसे बड़ा मेला पुष्कर मेला है। Question number thirteen, sorry fourteen, 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान का लिंगानुपात क्या था? राजस्थान का लिंगानुपात पूछा है। सबसे पहले मैं बता दूं कि लिंगानुपात क्या होता है। लिंगानुपात को हम इंग्लिश में कहते हैं सेक्स रेशियो। इंग्लिश में हम कहते हैं सेक्स रेशियो। जिनको लिंगानुपात समझ में नहीं आता वो इसको याद रख सकते हैं, सेक्स रेशियो। ये क्या होता है कि किसी भी क्षेत्र में, जैसे यहाँ क्षेत्र देखा है किसी भी एरिया के एक पर्टिकुलर एरिया में, तो एरिया हो गया हमारा राजस्थान, किसी भी पर्टिकुलर एरिया में एक हज़ार मेल पर फीमेल्स कितनी है, एक हज़ार मेल्स पर फीमेल्स कितनी है, वो होता है लिंगानुपात या फिर सेक्स रेशियो। तो राजस्थान में हर एक हज़ार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या कितनी है, तो यहाँ ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो 2011 की जनगणना के अनुसार दो सौ सॉरी नौ सौ चौंसठ है, नौ सौ अट्ठाईस है, नौ सौ चालीस है या फिर नौ सौ अड़चास है। तो यहाँ हमारा राइट आंसर क्या निकलेगा? 2011 के अकॉर्डिंग 928 महिलाएं हैं प्रति 1000 पुरुषों पर, 928 फीमेल्स हैं पर 1000 मेल्स पर। ठीक है, कुछ अपडेट्स मैं आपको इसमें बता देता हूं कि 2015-16 के अकॉर्डिंग लिंगानुपात 941 हो गया, 2016-17 के अकॉर्डिंग लिंगानुपात नौ सौ चौंसठ हो गया और 2017-18 में फिर से कम होके नौ सौ चौपन हो गया। ठीक है, और भी नए अपडेट अभी तक आए नहीं हैं। <coughs> अब मैं आपको और क्वेश्चन बताना चाहूँगा कि सबसे ज़्यादा लिंगानुपात कहाँ है? सबसे ज़्यादा है, सबसे हाईएस्ट है केरल में। केरल में, ठीक है, केरल में क्या है कि महिलाओं की संख्या ज़्यादा है और पुरुषों की संख्या कम है। राजस्थान का मैनचेस्टर किस शहर को कहा जाता है? राजस्थान का मैनचेस्टर किस शहर को कहा जाता है? अजमेर, भीलवाड़ा, कोटा या फिर जयपुर। तो किसे कहा जाता है? यह आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है। आई होप आपको क्लास पसंद आई होगी। तो भीलवाड़ा को राजस्थान का मैनचेस्टर कहा जाता है। अजमेर को राजस्थान का हृदय कहा जाता है, the heart of the Rajasthan. Heart of Rajasthan किसे कहा जाता है? अजमेर को। और मैनचेस्टर ऑफ द राजस्थान किसको कहा जाता है? भीलवाड़ा को। ओके फ्रेंड, तो आज के लिए इतना ही। स्पेशल राजस्थान जीके के क्वेश्चंस में लेके आया हूँ मोस्ट इंपॉर्टेंट 15 Important MCQs। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर। ये हमारा पार्ट 4 था, तो जिन्होंने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Okay friends, thank you.